नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. 30 सितंबर के शाम से Israel Defense Forces Lebanon में ग्राउंड इन्वेजन करते हैं। इस ग्राउंड इन्वेजन करने के पहले वो बहुत ही कैलकुलेटेड शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, जहां पे वो कहते हैं कि उनका जो मकसद है वो Lebanon में बहुत ही कैलकुलेटेड और प्रिसाइज तरीके से Operate करने का है और ये उन सब एरियाज़ को टारगेट बनाएंगे जिन सब एरियाज़ को Hezbollah के द्वारा Operate किया जाता है। यानी कि उनका यहाँ पे कहने का मतलब था कि वो किसी भी तरीके से जो कॉमन सिविलियंस है Lebanon में उनको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते हैं, लेकिन जो Hezbollah या उससे जो एसोसिएटेड ग्रुप्स हैं उनको वो डेफिनेटली नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। जहां तक बात किया जाए Hezbollah के बारे में, तो भले Hezbollah जो संगठन है, यहाँ पे मैं दो बातें रखना चाहूँगा। एक तो सबसे पहली बात, Hezbollah को कुछ ऐसे देश हैं जिनके संबंध इसराइल और यूएसए के साथ अच्छे हैं, वो इसको एक कंप्लीट तरीके से terrorist ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर चुके हैं। वहीं पे कुछ वैसे देश जिनके संबंध यूएस और इसराइल के साथ अच्छे नहीं हैं, वो Hezbollah या इस टाइप के जो ग्रुप्स हैं उसको वो terrorist ऑर्गेनाइजेशन ना कह के उसको रेजिस्टेंस ग्रुप कहते हैं। तो आप किन शब्दों का इस्तेमाल करना चाहते हैं ये बात मैं आप पे छोड़ता हूं। अगर बात किया जाए इसराइल के डिफेंस फोर्सेस या इनके इंटेलिजेंस के बारे में, तो समय के साथ नो डाउट जो इसराइल के टेक्नोलॉजी है या इनके जो डिफेंस फोर्सेस हैं वो अपने आप को काफ़ी एडवांस किए हैं। क्योंकि Israel Defense Forces भी अपने आप को काफ़ी एडवांस किए हैं, तो किसी भी तरीके से Hezbollah हो गया या इसके जैसे जो ग्रुप्स हो गए उनको हम कमज़ोर समझने का गलती ना करें। यहाँ पे ये बहुत ही स्पष्ट कर दूं कि आप Hezbollah को किसी भी तरीके से इसराइल के जो डिफेंस फोर्सेस है उससे आप बिल्कुल भी कंपेयर नहीं कर सकते हैं। लेकिन कितनी बार ये भी होता है कि जब दुश्मन आपके करीब बैठा होता है तो वो आपके एक एक मूवमेंट को वो बहुत ही प्रिसाइज तरीके से नोटिस करता है और शायद ही दुनिया का कोई ऐसा टेक्नोलॉजी या कोई भी ऐसा काम होगा जहां पे कोई लूप होल नहीं होगा। ये बात मैं इसराइल के लिए भी कह रहा हूँ और ये बात मैं Hezbollah के लिए भी कह रहा हूँ। तो बहुत सारे जो एनालिस्ट हैं जो काफ़ी न्यूट्रल अपने ओपिनियन को रखते हैं, उनका ये मानना है कि इसराइल के डिफेंस फोर्सेस के द्वारा जो Lebanon में घुसा गया है और किसी भी तरीके से Lebanon में घुस के अगर उनका इरादा ये है कि वो Hezbollah को ख़त्म कर देंगे या उसको कमज़ोर कर देंगे, तो ये पॉसिबिलिटीज़ जनरेट होता हुआ दिख रहा, जहां पे इनिशियल डेज में Hezbollah को आप Lebanon में कमज़ोर कर देंगे, लेकिन फिर कुछ सालों के बाद ऐसा हो सकता है कि Hezbollah एज it is, यानी कि जितना स्ट्रांग अभी है उतना ही स्ट्रांग वो बाद में निकल के आ जाए। जैसे ही 30 सितंबर के शाम से इसराइल के डिफेंस फोर्सेस Lebanon में ग्राउंड इन्वेजन करते हैं, वैसे ही इनके जो फोर्सेस होते हैं उनके ऊपर एम्बुश किया जाता है, जिसके बारे में ये कहा जा रहा, कुछ कुछ मीडिया आउटलेट्स ये कह रहे हैं कि Israel Defense Forces के 8 सोल्जर्स मारे गए, वहीं पे किसी का ये कहना है कि 10 सोल्जर्स मारे गए और एग्जैक्ट कितने नंबर घायल हुए हैं ये डिस्क्लोज नहीं किया गया है। और जो घायल भी और जो घायल भी हुए हैं वो किस हद तक घायल हुए हैं इसके बारे में भी नहीं कहा गया है।
उसके बाद एक और चीज़ जो नोटिस करने वाली है वो ये है कि न्यूज़ में अक्सर हम सुनते रहते हैं कि Hezbollah के 10 लोग मारे गए, 20 लोग मारे गए या Lebanon में बॉम्बिंग हुआ तो कुछ लोग मारे गए। तो यहाँ पे जो कहने और समझने का मतलब है वो ये है कि Hezbollah के जो फाइटर्स होते हैं उनका हर रोज़ मरने का जो न्यूज़ है वो बहुत ही कॉमन न्यूज़ है। लेकिन किसी भी तरीके से अगर इसराइल के लोग मरते हैं तो ये न्यूज़ कॉमन नहीं होता है। तो किसी भी तरीके से अगर एक सर्टन पॉइंट के ऊपर अगर इसराइल के डिफेंस फोर्सेस का नुकसान होना शुरू हो जाएगा तो बेंजामिन नेतन्याहू अपने देश में ही वो उनको इतना ह्यूज अमाउंट ऑफ प्रेशर को झेलना पड़ेगा कि शायद उनके लिए Lebanon से या Hezbollah से लड़ना कहीं आसान हो जाएगा एज कंपेयर टू उनके देश में जो उनके खिलाफ जो आवाज़ उठेंगी उनसे। पर्सनली जो मैंने नोटिस किया है वो ये किया है कि किसी भी तरीके से अगर यूएस किसी भी देश का अगर बुराई करता है तो आप ये समझ जाना कि उस देश से यूएस के जो इंटरेस्ट है वो नहीं निकल रहे हैं। 1979 के इस्लामिक रेवोल्यूशन के पहले यूके, यूएस और इनके जो संबंध थे वो ईरान के साथ अच्छे थे। क्यों? क्योंकि उस वक्त जो हेड ऑफ स्टेट थे मोहम्मद रेज़ा, उनके संबंध इन सब देशों से अच्छे थे और उन सब देश ईरान से ऑयल ले रहे थे। तो कहने का मतलब है कि जब तक ईरान एक प्रॉफिटेबल एंटिटी था तब तक ईरान काफ़ी अच्छा था, लेकिन जैसे ही रिजीम का चेंज होता है वैसे ही ईरान एक काफ़ी बुरा देश बन जाता है। जहाँ तक बात किया जाए इसराइल और ईरान के बारे में, अगर कैपेबिलिटीज़ के बारे में हम बात करें तो यहाँ पे कहीं से कोई दो राय नहीं है कि जिस भी देश को अनकंडीशनल सपोर्ट मिलेगा यूएस का, वो देश ऑटोमेटिकली स्ट्रांग हो जाएगा। और वैसे भी अगर आप इंडिविजुअल तरीके से भी अगर आप कंपेयर करना चाहें तो इसराइल का जो टेक्नोलॉजी है वो वे एडवांस है, वो शायद इतना एडवांस है कि यूएस भी उसके सामने स्टैंड नहीं करता है। और साथ में अगर हम बात करें ईरान के सुप्रीम लीडर अली खुमेनी के बारे में, तो ये जल्दी से मीडिया से इंटरेक्ट नहीं करते हैं और साथ में जो कॉमन सिविलियंस है ईरान का उससे भी ये जल्दी इंटरेक्ट नहीं करते हैं। इसके पीछे जो अलग-अलग एनालिस्ट है उनका अलग-अलग तरीके से मानना है, लेकिन एक जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है सभी के बीच में वो ये है कि जब भी आप हेड ऑफ स्टेट होते हैं या किसी भी देश के जब आप बहुत ही बड़े लीडर होते हैं या रिस्पेक्टेड आदमी होते हैं, तो आप कोशिश करते हैं कि आप मीडिया को कम से कम ब्रीफ करें। इससे क्या होता है कि आपके जो दुश्मन देश होते हैं वो आपके बॉडी लैंग्वेज को एनालाइज करते हैं, आप किस तरीके से चीज़ों को देखते हैं, समझते हैं, सुनते हैं, उन सब चीज़ों को एनालाइज किया जाता है। तो इसीलिए भी क्या होता है कि बहुत बार जो इम्पोर्टेंट लीडर्स या कमांडर्स होते हैं वो पब्लिक मीटिंग में बहुत कम आते हैं और बहुत कम बार अपनी बातों को रखते हैं। क्योंकि रिसेंटली इसराइल के द्वारा Hezbollah के चीफ नसरल्लाह को मारा गया और नसरल्लाह और अली खुमैनी के संबंध आपस में काफ़ी अच्छे थे, तो इसीलिए कहीं ना कहीं अली खुमैनी का ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाता था कि वो जो कॉमन सिविलियंस है ईरान के और उसके साथ और भी जो वैसे ग्रुप्स या वैसे लोग जिनकी कुछ सिंपैथी मिलती है या जिनकी कुछ आइडियोलॉजी ईरान के साथ मिलती है, उनको भी वो एड्रेस करें। जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक अली खुमैनी का जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है वो ये आया है कि ईरान के द्वारा जो मिसाइल्स दागे गए इसराइल के ऊपर वो कंप्लीट तरीके से जस्टिफाइड था और उसको किसी भी तरीके से वो जो एक्शन लिया गया ईरान के द्वारा, इसको ये सपोर्ट करते हैं। साल 2020 के जनवरी के महीने में ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड है उसके एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिलिट्री ऑफिशियल को मारा जाता है जिसका नाम रहता है कासिम सुलेमानी। जब कासिम सुलेमानी को मारा गया था बगदाद में तो उसके बाद अली खुमैनी एड्रेस करते हैं पब्लिकली और अपने लोगों से वो बात करते हैं। तो लगभग लगभग वहाँ से पाँच साल होने वाले हैं, उसके बाद जाके अभी जब नसरल्लाह को मारा गया तो उसके बाद ये इंटरेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ से भी आप समझ जाएं कि जो अटेम्प्ट है वो अटेम्प्ट ये है कि जो भी इम्पोर्टेंट इवेंट्स होता है या किसी भी तरीके से अगर ये लगता है कि उनके लोगों को मोटिवेट करना है या किसी भी तरीके से अगर ये लगे कि उनके लोगों का जो कॉन्फिडेंस है वो लूज़ हो रहा, तब अली खुमैनी अपने लोगों को एड्रेस करते हैं, नहीं तो वैसे वो एड्रेस करने से बचते हैं। ये हमारे सामने Lebanon और इसराइल का मैप है। अगर आप देखेंगे तो ये पोर्ट सिटी हाइफा है। तो जिस तरीके से अगर कुछ भी ऐसा घटना होता है तो यूएस क्या करता है, वो सबसे पहले इकोनॉमिक सैंक्शन लगाता है। इकोनॉमिक सैंक्शन इसलिए लगाता है क्योंकि अगर कोई देश व्यापार ही नहीं कर पाएगा तो वो देश ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगा। तो वैसे ही अगर हम Lebanon के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो किसी भी तरीके से वो पोर्ट सिटी को अटैक करेगा या उन सब चीज़ों को वो टारगेट करेगा जहां से इसराइल को पैसे आते हैं। अगर हम एग्जैक्टली हौतीज़ के बारे में बात कर ले तो हौतीज़ भी आपके रेड सी के आसपास के एरियाज, वहाँ से जो कार्गो शिप जाते हैं उसको वो अटैक करता है। तो किसी भी देश का अगर आप इकॉनमी को तोड़ देंगे तो वो देश ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगा। और उसके बाद क्या है कि ये कोई पहली बार ऐसा नहीं हुआ है कि israel lebanon में घुसा। इसके पहले भी वो 1978 में घुस चुका है, 82 में घुस चुका है, 2005 के आसपास भी वो घुस चुका है। इनिशियल डेज में ये जो ट्रेंड देखा गया उसके हिसाब से जो इसराइल के फोर्सेस है वो अंदर तो घुस जाते हैं Lebanon के अंदर, लेकिन उस पोजीशन को कंट्रोल करके बहुत दिन तक वो नहीं रख पाते हैं। तो एनालिस्ट का जो हिस्ट्री को देखने के बाद उनका जो कहना है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो बेंजामिन नेतन्याहू जो फैसला किए हैं दोबारा से या कह ले फोर्थ टाइम Lebanon घुसने का, वो कहीं ऐसा ना हो कि उनको बैकफायर कर जाए। इसके पहले का अगर आप देखेंगे तो सितंबर के सितंबर से पहले तक का जो प्राइम फोकस था वो गज़ा के ऊपर था। कहीं से भी बेंजामिन नेतन्याहू गज़ा के अलावा कोई और नाम नहीं ले रहे थे, लेकिन जैसे ही मिड ऑफ सितंबर आता है तब उनका एक नया प्लान आता है, तब उनका एक नया टारगेट होता है और वो हो जाता है Hezbollah. उसके बाद अगर आप ध्यान देंगे तो गज़ा की तरफ बॉम्बिंग कम हो गया एज़ कंपेयर टू Lebanon. तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से बेंजामिन नेतन्याहू अपने प्लान को चेंज कर रहे हैं, टारगेट को चेंज कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे जो करंट मिलिट्री ऑफिसर हैं खुद Israel Defense Forces में, वो भी बेंजामिन नेतन्याहू के प्लान से ज़्यादा अग्री नहीं कर रहे हैं। लेकिन कितनी बार ऐसा होता है कि आप जब एक काफ़ी रिस्पॉन्सिबल पोजीशन में होते हैं तो आप पब्लिकली जाके अपने गुस्से को या अपने फ्रस्ट्रेशन को आप जाहिर नहीं करना चाहते हैं, ताकि उससे क्या होता है कि देश को नुकसान होता है। जैसा कि भारत में एक ग्रुप है मीडिया का जिसके बारे में कहा जाता है कि वो गोदी मीडिया है, तो गोदी मीडिया का ये जो ट्रेंड है वो ऑलमोस्ट सभी देशों में होता है। इसराइल के एक न्यूज़ आर्टिकल कह लीजिए जिसका नाम जेरूसलम पोस्ट है, इसके द्वारा लगभग 25 सितंबर के आसपास एक पोस्ट रिलीज़ किया गया जहां पे ये जो करंट Lebanon है उसको भी वो पार्ट ऑफ इसराइल डिक्लेयर करते हैं और कहीं ना कहीं जो पार्ट ऑफ इसराइल जो डिक्लेयर करते हैं उसका जो बेस बनाते हैं वो एक रिलीजियस बेस बनाते हैं, जहां पे वो कहते हैं कि उनके जो रिलीजियस टेक्स्ट बुक तोरा है वहाँ पे लिखा गया है कि ये उनको जो ज़मीन है Lebanon या उसके आसपास का जो ज़मीन है ये उनके गॉड उनको प्रॉमिस किए हैं। और ये जो एक नैरेटिव है प्रॉमिस्ड लैंड का, ये नैरेटिव आपको ऑलमोस्ट हर जगह देखने को मिलेगा। रिसेंटली बेंजामिन नेतन्याहू के द्वारा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को एड्रेस किया जाता है, जहां पे वो जिस मैप में इसराइल को दिखा रहे थे उस मैप में कहीं भी पैलेस्टीन नहीं था। तो कहीं ना कहीं जो एक नैरेटिव चलाया जाता है यूएस से या इसराइल के द्वारा, जहां पे वो ये कहते हैं कि उनको राइट टू सेल्फ डिफेंस है, इस राइट टू सेल्फ डिफेंस के तहत कहीं ना कहीं जो इसराइल है वो अपने आप को एक्सपेंड कर रहा। और जब भी कोई देश इस तरीके से एक्सपेंड करता है तो कहीं ना कहीं उससे एक जो ग्लोबल खतरा होता है वो मंडराता है। मैं ये मान के चलता हूँ कि भारत में एक बहुत ही बड़ा जो तबका है वो इसराइल को सपोर्ट कर रहा। यहाँ पे मैं एक सवाल रखना चाहूँगा, जो देश यूनाइटेड नेशंस की बातों को नहीं सुनता है उसको, उसके बारे में आपको ये लगता है कि उस देश को इंडिया का सपोर्ट चाहिए, तो उस देश को इंडिया का सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं चाहिए। सो इमोशनल बेसिस पे हम चीज़ों को ना देखें, बल्कि जो चीज़ फैक्ट एंड फिगर है, जो एक सब्सटैंशियल हमारे पास एविडेंस है, उसको हम फोकस करें और उसके बेस पे अपनी हम बातों को रखें और बातों को सोचें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.